Beti ko talaq hui तो बाप उसके घर गया और बैंड बाजे, ढोल की थाप, आतिशबाजी, अनार और मुख्तलिफ़ किस्म के पटाखे बजाता हुआ अपनी बेटी को वापस घर ले आया। ये वाक़या हुआ है इंडिया में और ये जो वीडियो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस लड़की का नाम सुक्षी गुप्ता है, जिसका बाप प्रेम गुप्ता है। प्रेम गुप्ता ने अपनी बेटी की अरेंज मैरिज की और ये अप्रैल में हुई, जिसके बाद उसकी बेटी के ससुराल वाले और उसका दामाद उसको बुरे तरीके से मारता था, डोमेस्टिक वायलेंस करता था, तशद्दुद का निशाना बनाता था। दो से तीन मरतबा इसकी बेटी ने पुलिस को बुलाया और मामला रफा दफा हो गया और वो कॉम्प्रोमाइज़ करके वहाँ पर रहने लगी। लेकिन मामला जब ज़्यादा लड़ाई की तरफ बढ़ते गए, इसी दौरान लड़की का जो बाप है प्रेम गुप्ता, इसको कैंसर डायग्नोज हो गया बेटी की टेंशन की वजह से। अब वो वहाँ से इसको घर से निकालते थे और ये एक ही बात वहाँ पर कहती थी कि मेरा बाप अब इस काबिल नहीं है, उसको कैंसर हो चुका है, तो मैं यहीं पर रहूँगी, यही मेरा घर है, मैं कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन उसके बावजूद उसके ससुराल वाले पुलिस बुलाते, पुलिस बुलाकर अपने बेटे को घर से भगा देते थे और पुलिस को कहते थे कि ये गैर कानूनी तौर पर हमारे घर आई हुई है, इसने कब्जा कर रखा है, इसको यहाँ से निकाला जाए। ये मामला जब काफ़ी देर तक चलते रहे तो बाप को एक दिन गुस्सा आया, वो बेटी के घर गया और बैंड बाजे बारात ढोल आतिशबाजी का सामान उसने रखा, बेटी को अपने हमरा लेकर घर आ गया। बेटी ने अपने कपड़े एक अटैची में रखे और ये आ रही है और जिस शख्सियत से ये गले मिल रही है ये इसकी माँ है। और बाप ने सोशल मीडिया पर पैगाम दिया है कि बेटियां बहुत कीमती होती हैं, अगर आपकी बेटी अपने घर में खुश नहीं है तो उसको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए आप फोर्स ना करें, उसको इंसिस्ट ना करें। एक मरी हुई बेटी से एक मुतल्लिका बेटी ज़्यादा बेहतर है, यानी कि वो बेटी जिसको तलाक हुई हुई है वो एक मरी हुई बेटी से ज़्यादा बेहतर है। इस पैगाम के बाद उसने अपनी बेटी को कहा कि हम तुम्हारे पेरेंट्स हैं और हम तुम्हें एक्सेप्ट करेंगे और वैसे ही एक्सेप्ट करेंगे जैसे तुम शादी से पहले थी, तुम्हारे बहन भाई भी तुम्हें वैसे ही एक्सेप्ट करेंगे। उसकी वजह से बेटी को इतना कॉन्फिडेंस मिला और बेटी ने उसके बाद अपने बाप के साथ कुछ तस्वीर लगाई हैं और कहा है कि मुझे ऐसे पेरेंट्स मिले हैं जिस पर मैं जितना शुक्र अदा करूं कुदरत का वो कम है, और जिस तरीके से मेरे पेरेंट्स शादी से पहले मेरे साथ रहते थे अब उससे भी ज़्यादा मेरे साथ ये प्यार करने लगे हैं, मुझे इन्होंने एक्सेप्ट किया है। हमारे मुआशरे में क्या होता है, लड़की की शादी हो जाती है, उसकी वहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस हो, उस पर तशद्दुद हो, उसको मारा पीटा जाए, उस पर जुल्म बरबरियत हो, उसको सब लोग एक ही बात कहते हैं कि आपने कॉम्प्रोमाइज़ करना है, आपने कॉम्प्रोमाइज़ करना है। ऑल्दो कि ये लड़की कॉम्प्रोमाइज़ कर रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी उन लोगों ने पुलिस बुलाई। पुलिस बुलाकर ये इसकी सास और ससुर है जिन्होंने पुलिस को कहा कि लड़की को यहाँ से निकाल दो, और लड़की कह रही थी कि ये मेरा घर है, मैं इसको छोड़ के नहीं जाऊंगी, मेरे बाप को कैंसर है, वो स्टेज पर नहीं है, वो मर जाएगा, मैंने नहीं जाना। लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग नहीं टल रहे थे। तो इसके बाद वो कैंसर में मुब्तला बाप अपनी बेटी के घर गया और उसको उठा कर ले आया। हमारे मुआशरे के नॉर्म्स और रिवायात के ये बड़े खिलाफ बात है। अगर किसी भी लड़की को तलाक हो जाती है तो क्या हमारे मुआशरे में उसको वो इज़्ज़त दी जाती है? उससे कोई दूसरी शादी नहीं करता और उसको एक ऐसी हकारत की नज़र से देखते हैं कि ये लड़की गलत होगी जिसने वहाँ पर जाकर कोई मामला गलत किए होंगे और वहाँ पर खुश नहीं रही, तो अब ये अगले घर में भी कैसे खुश रहेगी? कोई उससे शादी नहीं करता, पेरेंट्स उसको एक्सेप्ट नहीं करते, बहन भाई उसको एक्सेप्ट नहीं करते और ख़ास तौर पर मायके के घरों में जब भाभियाँ आ जाती हैं तो वो तो बिल्कुल भी उनको एक्सेप्टेंस होती नहीं है। उन लोगों में जाहलियत परवान चढ़ती है, जिसकी वजह से कहा जाता है कि बेटी का ना वो घर रहा ना ये घर रहा और वो बेचारी बीच में पिस कर रहा है। लेकिन बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो अपनी बेटियों को गले से लगाते हैं, अपने बेटों की तरह रखते हैं और बेटों से ज़्यादा प्रोटोकॉल देते हैं। यही वजह है कि हमारे मुआशरे में डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ रही है कि बहुत से लोग सपोर्ट नहीं करते बेटी को। वो अगर सही भी होती है तो उसको गलत कहा जाता है और ख़ास तौर पर जब बच्चे पैदा हो जाते हैं तो लड़की कॉम्प्रोमाइज़ करती है। मैंने बच्चों के लिए सारी ज़िंदगी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करना है। ये याद रखें कि अगर आपका पार्टनर अच्छा है तो आप लाइफ में ग्रो भी करेंगे, आप खुश भी रहेंगे, आप ज़िंदगी भी इंजॉय करेंगे, आप तरक्की भी करेंगे, आप पैसा भी कमाएंगे, खुशहाली भी होगी। लेकिन अगर आपका पार्टनर अच्छा नहीं है, आप ज़िंदगी तो गुजार रहे होंगे, हो सकता है आप बुझे में हो, आप तरक्की ना करें, खुशहाली ना हो, आपकी ज़िंदगी में तरक्की ना हो, पैसे की रेल पेल ना हो, आपकी ये ज़रूरी नहीं कि पैसा ही, आपकी अंदर एक इनर सेटिस्फैक्शन ना हो। आप जी तो रहे होते हैं लेकिन आप बुझ गए होते हैं। तो याद रखिए, जब भी किसी पार्टनर को आपने सेलेक्ट करना है तो बड़े बड़े सोच समझ कर करना है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग है। ये मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि आपने जल्दबाजी नहीं करनी। जल्दबाजी में एक गलत पार्टनर चूज़ करने से बेहतर है कि आप शादी ना करें, आप थोड़ा लेट कर रहे हैं। मतलब आप ये दो ख़ानदानों की शादी होती है, ये एक्चुअली कोई दो लोगों की शादी नहीं होती। हमारे जो पाकिस्तान के नॉर्म्स हैं इसमें जब भी दो ख़ानदान मिलते हैं, मियाँ बीवी तो फिर हट जा हट गए, इसके ख़ानदान की और इसके ख़ानदान, दोनों ख़ानदानों की शादी है और वो कितने करीब रहते हैं, कितने हुस्न सलूक से एक दूसरे के साथ रहते हैं, ये बात जो है समझने की है। लेकिन बहुत ज़्यादा जाहलियत है हमारे मुआशरे में, तालीम की कमी है, जिसकी वजह से इन चीज़ों को परवान नहीं चढ़ाया जाता। बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि बाप वहाँ पर जाता, बेटी को वापस ले आता है, इतना ग्लैमरस करने की, ग्लोरीफाई करने की क्या ज़रूरत थी, बैंड बाजे बुलाने की क्या ज़रूरत थी। तो इससे तो बहुत सी जो लड़कियाँ हैं उनको शह मिलेगी कि अब हमने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, हमने नहीं रहना, बस ठीक है ये चल गई तो चल गई, वरना माँ बाप के दर दरवाजे तो खुले हैं तो वहाँ पर हम वापस जा सकते हैं। तो आपने ये बताना है कि क्या इसके बाप प्रेम गुप्ता ने जो ये एक्ट किया ये ठीक है या गलत है, और जो बातें मैं कर रहा हूँ ये गलत हैं या दुरुस्त हैं, मेरी भी कहीं पर अगर तस्हीह आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन आपके पास मौजूद है। ये तमाम इस वीडियो का अहवाल है। Thank you.